देखिए, अभी जो है सरकार के तरफ से जो भी स्कीम का बेनिफिट के लिए आपको पैसा दिया जा रहा है, चाहे स्कॉलरशिप हो गया, सरकारी योजना का पैसा हो गया या फिर किसी प्रकार का कोई पैसा हो गया, तो जो है डीबीटी लिंकिंग खाते में यानी कि जो एनपीसीआई लिंक खाता है ना, उसी में ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जो है घर बैठे कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका जो आधार है ना वो कौन से बैंक के साथ एनपीसीआई लिंक है, क्योंकि जब भी पैसे आएंगे तो उसमें पैसे आपको मिल जाएंगे, और लिंक नहीं है तो उसको किस तरह से आप जो है लिंक कर पाएंगे उससे जुड़ी भी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज़ बनाने के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, हमने जो है एक लिंक दिया हुआ है नीचे, जिस पे क्लिक करेंगे तो आप जो है इस website पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले जो है अपना जो N P C I linking status है, यानी कि आधार सीडिंग में बोल सकते हैं, तो इसको जो है चेक करने के लिए आपको यहाँ पे लिंक मिलेगा Aadhaar seeding linking status, ठीक है। तो इसके सामने जो है क्लिक here का बटन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप सभी जानते हैं कि जो बैंक मैपर है उसका जो है website यहाँ पे खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको करना क्या है कि सबसे पहले जो है लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है और आपके पास जो भी आधार कार्ड है जिसकी आप एनपीसीआई लिंकिंग जो स्टेटस है चेक करना चाहते हैं, उस आधार नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे, कैप्चा को फिल करेंगे, यानी कि जो सिक्योरिटी कोड यहाँ पे दिख रहा है ना, उस तरह से आपको यहाँ पे फिल करना है और लॉगिन विथ ओटीपी के बटन पर क्लिक करना है। अब आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर जो है एक ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आपका फ़ोटो दिखने लगेगा, ठीक है। अब थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे बैंक जो है सीडिंग स्टेटस आपको देखने को मिलेगा, इसको ही npci लिंकिंग बोला जाता है, ठीक है। तो इस पे ही आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगा कि आपका जो बैंक मैपिंग है वो जो है डाउन है, लेकिन देख सकते हैं कि यहाँ पे इनएक्टिव है। अब यहाँ पे जो है काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारा जो आधार सीडिंग है वो लिंकिंग तो दिखा रहा है लेकिन यहाँ पे इनएक्टिव दिखा रहा है, इसका मतलब क्या है। देखिए, अगर आपका यहाँ पे इनएक्टिव दिखा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो है मैपिंग तो था लेकिन किसी ना किसी कारण इनएक्टिव हो गया है। तो इस कंडीशन में सरकार के तरफ से किसी प्रकार की कोई भी पैसे का जो बेनिफिट है ना आप नहीं ले पाएंगे। तो उस कंडीशन में आपको जो है लिंक करवानी होगी। तो लिंक कैसे करना है उसके रिगार्डिंग बताएंगे। और जिनका यहाँ पे लिंक होगा तो लिंक होने के बाद यहाँ पे अगर एक्टिव दिखा रहा है, ठीक है, तो समझ जाइए कि जो भी बैंक में आपका लिंक है उस बैंक में आपका पैसा जाएगा। अगर आपका एक्टिव रहेगा तो किस तरह से देखने को मिलेगा वो भी आपको हम दिखा देते हैं। देखिए, जिनका जो है मैपिंग यहाँ पे डाउन होगा और एक्टिव होगा तो इस तरह से यहाँ पे एक्टिव देखने को मिलेगा और कब जो है अपडेट हुआ है उसकी भी जानकारी देखने को मिलेगा और कौन कौन से बैंक के साथ लिंक है ये भी आपको देखने को मिलेगा।
तो इस तरह से आपको देखने को मिल रहा है। तो इसका मतलब ये है कि आपका जो NPCI है वो लिंक है, आपको लिंक करवाने की आवश्यकता नहीं है। कभी भी सरकार की तरफ से DBT के माध्यम से पैसे सेंड किए जाएंगे तो आपका जो पैसा है ना, जो बैंक का नेम यहाँ पे लिखा गया है ना, उसी बैंक खाते में जाएगा। लेकिन इनएक्टिव है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया इस तरह से, तो समझिए कि आपका जो पैसा है ना नहीं जाएगा। अब इस कंडीशन में आपको जो है यहाँ पे लिंक करवानी होगी और कई बार जो है मैपिंग यहाँ पे डाउन नहीं होता है तो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं करेगा, ठीक है। तो उसका मतलब ये है कि आपका जो है लिंक नहीं है। तो कैसे लिंक करवाना है, तो उसके लिए हमने जो है एक यहाँ पे फॉर्म का जो है लिंक दिया हुआ है। देखिए आपको हम क्लियर कर दें कि अगर आपका NPCI link नहीं है तो ऑनलाइन जो है लिंक कराने का कोई भी फैसिलिटी नहीं है। हालांकि आप जो है चेक कर सकते हैं कि आपका लिंक है या फिर नहीं है, लेकिन लिंक जो है ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। उसके लिए आपको जो है बैंक ही विजिट करना होगा, जहां भी आपका जिस भी ब्रांच में खाता होगा वहां पे आपको जाना होगा। जाने से पहले एक जो है फॉर्म आपको लेकर जाना होगा और उस फॉर्म को भरना होगा, कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज लगाना होगा, हम आपको बताए थे। तो हमने जो है फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक फॉर्म डाउनलोड होगा, ठीक है। अब इस फॉर्म को जो है कैसे भरना है सबसे पहले समझ लीजिएगा, उसके बाद ही ले आकर आपको जमा करना है। सबसे पहले तो यहाँ पे अपना जो है डेट मेंशन कर देना है कि कौन से डेट को जो है आप बैंक जा रहे हैं इस फॉर्म को जमा करने, और यहाँ पे जो भी बैंक का नेम है वो लिखेंगे, ब्रांच ऑफिस कौन सा आपका लगता है वो लिखेंगे। बाकी यहाँ पे नीचे आएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे जो भी आपका सेविंग अकाउंट नंबर है उसको यहाँ पे दर्ज करेंगे और जो भी आपका बैंक में नेम है ना वो नेम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। देख सकते हैं कि यहाँ पे मिस्टर मिसेज लगा हुआ है, तो यहाँ पे अपना जो भी अकाउंट पे नेम है वो नेम यहाँ पे दर्ज करेंगे। अब यहाँ पे कुछ कंसेंट आपको देना पड़ता है कि आपका जो भी आधार है उसका डिटेल्स जो है ऑथेंटिकेट किया जाएगा यूडाई के द्वारा, और आपका जो मोबाइल नंबर है जो भी मेंशन करेंगे सीडिंग एसएमएस के द्वारा वो अलर्ट में आपको दी जाएगी, और बाकी आपका जो भी आधार नंबर है ना वो आपका जो है लिंक हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है आपको इसमें कुछ करना नहीं होता है, ये आप कंसेंट दे रहे हैं कि हाँ ये बैंक के पास ऑथोराइज है, ये बैंक कर सकता है। अब यहाँ पे अपना जो सिग्नेचर है या फिर आप थंब इंप्रेशन देते हैं, ठेपा लगाते हैं, तो आप यहाँ पे लगा देंगे जिन जिनका भी अकाउंट है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको जो है तीन ऑप्शन मिलता है। जैसे कि मान लीजिए अभी तक आपका लिंक है ही नहीं, तो आपको जो है पहला यहाँ पे टिक करना है और आपका जो अकाउंट नंबर है यहाँ पे लिख देना है। मान लीजिए आपका जो है ऑलरेडी किसी और बैंक में लिंक है तो उस बैंक का नेम लिखेंगे, उसका जो भी आई I N number है वो लिख सकते हैं, ठीक है, और बता सकते हैं। लेकिन जनरली आपको जो है फर्स्ट वाला ही टिक करना होता है, और अनदर बैंक में है तो उसकी भी जानकारी आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो आपको करना क्या है, इसको आपको टिक करना है कि हाँ मेरा जो है कहीं भी सीडिंग नहीं है, तो आप इसको टिक करेंगे और उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे अपना जो भी सिग्नेचर है वो आपको करना होगा, या फिर आप मान लीजिए कि ठेपा वगैरह वगैरह देते हैं वो आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। ये जानकारी भर के अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो भी आपका आधार का कॉपी है वो लगाना है, अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर भी लिखना है, नेम भी यहाँ पे लिखना है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो भी सिग्नेचर है यहाँ पे देख सकते हैं signature thumb impression of customer, यानी कि फिर यहाँ पे भी सिग्नेचर आपको करना होगा। तो इस तरह से जो है फॉर्म को आपको भरना है और इसी फॉर्म को आप क्या करेंगे कि आपका जो भी पासबुक है उसका फ़ोटो कॉपी और साथ ही साथ जो भी आपका आधार है ना उसका फ़ोटो कॉपी लगाकर अपने ब्रांच ऑफिस जो भी होता है, जहाँ भी जिस भी बैंक में आपका खाता है उसका जो भी ब्रांच है वहाँ पे लेकर इसको सबमिट करेंगे तो हैंड टू हैंड आपका जो है एनपीसीआई यानी कि आधार सीडिंग कर दिया जाएगा। और बाद में आकर आप इस लिंक के माध्यम से चेक कर सकते हैं कि आपका जो आधार सीडिंग है वो डाउन हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर आपका दिखा रहा है कि इस तरह से डाउन हो चुका है, एक्टिव हो चुका है, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो आधार सीडिंग है ना वो यहाँ पे हो गया है, ठीक है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सभी जानकारी आपको क्लियर करके बता दिया किस तरह से अपना जो NPCI linking है वो चेक कर सकते हैं और नहीं है तो किस तरह से जो है फॉर्म को फिलअप करके अपना जो NPCI link है वो करवा सकते हैं। फिर भी आपका मन में किसी प्रकार का कोई सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जहाँ तक हमारी नॉलेज होगी वहाँ तक आपको जानकारी देने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।